तो अगर आप अपने Instagram account का password भूल गए हैं ना तो आपको अपनी Instagram ID का email ID याद है ना ही phone number याद है ना ही password याद है तो आप बिना किसी phone number के, बिना किसी email ID के और बिना किसी password के अपने Instagram account को या फिर Instagram ID को login कैसे कर सकते हैं यही चीज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं इसलिए वीडियो को ध्यान से देखते रहना क्योंकि जो मैं आपको ट्रिक बताऊंगा उसके जरी आप एक मिनिट के अंदर बिना किसी इमेल के, बिना किसी पासवर्ट के बिना किसी फोन नंबर के अपने Instagram अकांट को Recover कर सकेंगे, तो चलिए हम ट्रिक जान लेते हैं, तो उसके लिए जस्थ हमें Instagram में आ जाना होगा, तो हम हम यहां से Instagram को Open करेंगे और हम लोग यह वाली ID को यहां पे Recover करना सीखेंगे, तो मैं आपके सामने ये वाली ID को log out करके बताऊंगा बट उससे पहले मैं आपसे एक चीज कहाना चाहता हूँ कि वीडियो को अभी से आप like जरूर कर देना क्योंकि आप लोग वीडियो देखते देखते न like करना भूल जाते हैं और मैंने notice किया जब तक मैं आपको like करने का ना बोलू ना तो आप like नहीं करते हैं and literally मुझे like करने से पैसा नहीं मिलता है मुझे सिर्फ like करने से motivation मिलता है इसलिए like करने का कहता हूँ and comment section में यह जरूर से लिख देना तो इससे मुझे यह पता लग जाता है कितने सारे लोग मेरे साथ साथ यह steps कर रहे थे या फिर वीडियो देख रहे थे तो यह जरूर से लिख देना अब हम लोग click करते हैं यहाँ पे menu bar पे and click करते हैं setting and privacy पे and यहाँ पे click करेंगे log out वाले option पे ठीक है log out वाले option पे click कर लेते हैं अब log out पे यहाँ पे click करेंगे ताकि हम इस account को log out कर सकें तभी तो recover करना सीखेंगे तो यहाँ से हम यह वाले account को log out कर लेते हैं आपके सामने सारी चीज़े मैं बता रहा हूँ तो यह account login हो गया है अब हमें click करना है add instagram account पे अब आप मैंसे काफी लोग ऐसे होंगे जिन्होंने अभी recently instagram app install किया होगा और उनके पास कोई already id नहीं होगी तो उनको कैसा interface आ रहा होगा उनको बिल्कुल clean interface आ रहा होगा तो हम लोग भी इस process से उसी process पे जा रहे हैं तो हम click करेंगे add instagram account पे और यहाँ पे click करेंगे login into existing account पे तो इस पे हम click कर लेते हैं अब इस पे click करने के बाद यहाँ पे यह page है loading हो जाएगा फिर मैं आपको process बताता हूँ अब हमें click करना है login into another account पे ठीक है तो इस पे हम click कर लेते हैं अब यहाँ पे जिन लोगों की एक भी ID नहीं होगी और जिनोंने Instagram अभी install किया होगा उनको इस तरीकी का as it is interface आ रहा होगा या फिर हो सकता है आप मैंसे कई लोगों को old interface शो कर रहा हो तो अगर old interface शो कर रहा है तो भी tension वाली बात नहीं है मैं आपको screenshot लगा के बता दूँगा कि आपको कहा पर किस जगे पर click करना होगा तो अगर old interface शो कर रहा है तो भी tension नहीं है बस यहाँ पे क्या जैसे forget password शो कर रहा है यहाँ पे आपको शो कर रहा होगा get help sign in है ना अब जो लोग confused हो रहा है मैं आपको बता दूँ हम लोग सबको साथ में लेके चल रहा है जिनको नया interface आ रहा है वो तो अच्छी बात है जिनको old आ रहा है तो उनके लिए screenshot लगा दिये जाएंगे अगर आप old version यूज़ कर रहा होगे तो आपको नीचे option शो कर रहा होगा यहाँ पे can't reset password इस पर आपको क्लिक करना है इसके बाद का जो process है ना old and new में सब में सेम है तो आप tension वाली बात नहीं है तो हम क्लिक करेंगे can't reset your password पे अब हम लोग आ जाएंगे help center के अंदर अब हम हमें यहाँ पे click करना होगा recover your Instagram account वाले option पर तो इस पे हम click कर लेते हैं अब इस पे click करने के बाद हमें इस तरीके से आपे scroll करना है और हमें यहाँ पे बिलुकुल छोटे से अक्षरों में एक चीज़ शो करेगी that is visit this page यह आप देख सकते हैं blue color के छोटे से अक्षरों में दिख रहा होगा मैंने mark करके भी आपको बता दिया तो इस पे हमें click करना होगा तो इस पे हम click कर लेते हैं अब इस पे click करने के बाद हम लोग इस वाले page पे आ जाएंगे और यहाँ पे हमें बहुत सारे option शो करेंगे जैसे my account was hacked I forget my password और भी अलग-अलग चीज़ें तो हमे click करना होगा second number वाले option पे I forget my password और जिन लोगों का account hack back हो जाता है तो वो लोग यह वाला process कर सकते हैं तो अगर आप comment section में यह comment करते हैं कि hacked account recover करना सिखा हो तो मैं यह वाला process आपको बता दूँगा है ना next video में तो comment कर देना अगर आप चाहते हैं यह process में आपको बता हूँ but current में अभी हमें click करना है forget my password पे ठीक है तो हम इस पे हम click करेंगे then हमें next के option पे click करना होगा तो next के option पे click कर लेते हैं अब next के option पे click करने के बाद हम लोग इस वाले page पे आजाएंगे अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ना तो हमें email ID याद है ना ही phone number याद है तो हम अ Instagram account को recover करेंगे अपने username के जरिए अब आप मेंसे काफी लोग ऐसे होंगे जिनें अपने Instagram account का username भी नहीं पता होगा तो उसका मैं आपको एक simple solution बताता हूँ कभी ना कभी किसी ना किसी से आपने Instagram पे chat की हुई होगी उसको आप अपने WhatsApp पे message करो उसको बोलो भाई मेरे Instagram का username म आईडिया आ रही होगी वो username मुझे भेज देना third scenario यह हो सकता है कि आपको किसी ना किसी ने follow किया होगा उस बंदे को जाके message कर लो WhatsApp पे और username मंगवा लो है ना हमें आपको सारे scenario बता दिये इतने में तो आपको अपना username जरूर से मिल जाएगा अब जैसे ही आपके पास यह username यहाँ पे इंटर कर देना होगा तो मैं अपना username यहाँ पे इंटर कर देता हूँ तो मैंने आपको यही वाल अकाउंट लॉग आउट करके बताया था मनीज दुबे for you is here वाल अकाउंट था तो अब हमें यहाँ पे क्लिक करना होगा send login link पे और मैं आपको एक चीज बता जानेंगे इसलिए वीडियो को ध्यान से दिखते रहा तो अब यहमें क्लिक करना send login link पे तो जैसे हीं send login link पे क्लिक करेंगे हमारे mobile नंबर पे एक message आएगा अगर हमने Instagram ID बनाते समये mobile number को add किया होगा अगर हमने Instagram ID बनाते समये email को add किया होगा तो email पे एक message जाएगा तो क्या message आएगा मैं आपको दोनों जगे बता देता हूँ, अगर हमने mobile number add किया होगा, तो हमें ऐसा message देखने को मिलेगा, और यहाँ पे एक link आया होगा, ठीक है, और अगर हमने email ID add की होई होगी, तो हमारी email ID पे इस तरीके का एक message आएगा, मैं आपको बता देता हूँ, यह देखिए, यहाँ पे इस तरीके का message देखने को मिलेगा, तो हमें click कर देना होगा reset password पे, ठीक है, अगर आपके email पे mail आता है, और अगर आपकी 3-4 email है, तो आप सारी email शेक कर लेना, किसी ना किसी पे तो आया होगा, अगर आपको email यह वाला देखने को नहीं मिलता है, और इस तरीके का email होगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो हमारे mobile number पे message आया हुआ है, तो मैं आपको mobile number वाला method बता देता हूँ, क्योंकि mostly लोग mobile number से ही Instagram ID बनाते हैं, बढ़ मैंने email वारा process आपको इसलिए बता दिया, क्योंकि by chance अगर आपने email ID add की हुई होगी, तो आपको यह वाला process देखने को मिल जाएगा, तो हम लोग आ जाते हैं, अपने message वाले section पे, तो हम लोग click कर देंगे, message वाले section में यहाँ पे आते हैं, तो यहाँ पे मैं आपके सामने नया password दो बार as a t same enter कर देता हूँ, याद रखिएगा same password होना चाहिए और थोड़ा strong password डालिएगा ताकि दिक्कत ना है, तो हम यहाँ पे reset password पे click कर लेते हैं आपके सामने, यहाँ पे reset password पे जैसे हम click करेंगे, हमारा password भी change हो जाएगा, हमें नया password पता भी लग जाएगा, और हमारा Instagram account आपके सामने successfully login भी हो जाएगा, तो यहाँ पे मैंने live आपके सामने Instagram account login करके बता दिया है, तो अगर आपको यह वीडियो 1% भी useful लगी हो, तो comment section में thank you या thank जरूर से लिख देना, तो अगर आप यह जानना चाहते हो कि Instagram का password कैसे पता करते हैं, तो यहाँ पे end screen में आपको वीडियो देखने को मिल जाएगी, वो वाली वीडियो देख लेना, और अलसो चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe कर लेना, साथ ही bell icon पर प्रेस कर देना, ताकि future में मैं ऐसी और वीडियो डालू तो आप लोग मिस्स न करें, तो मैं मिलता हूँ आप से next वीडियो में तब तक कि लिए stay tuned with Manish for you.